Hello everyone, welcome back to another vlog. How are you? Hope you are amazingly good. अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो रिसेंटली अभी मैं गई थी सरोजनी नगर और सबसे पहले मैंने की पेट पूजा। मैंने अपने मोमोज़ खाने के बाद फिर एक्सप्लोर किया सरोजनी नगर और यहाँ पे विंटर कलेक्शन अच्छा रखा है और यहाँ पे आप एथनिक वेयर भी बाय कर सकते हो। यहाँ पे जो एथनिक वेयर्स हैं वो काफ़ी अच्छे आ रखे हैं। अभी फेस्टिवल्स चल रहे हैं और शादी का सीज़न भी स्टार्ट ही हो गया है, तो यहाँ से आप एथनिक वेयर भी बाय कर सकते हो। लहंगे, साड़ी वगैरह, सूट वगैरह वो भी आपको अच्छे मिल जाएंगे यहाँ पे। सरोजनी नगर में मैंने एक चीज़ नोटिस की है, यहाँ पे ना जो साइज़ होते हैं उनमें बहुत दिक्कत होती है। जिनका साइज़ थर्टी थर्टी टू होता है ना, उनके साइज़ के लिए ना क्लोथ्स इतनी जल्दी से मिलते ही नहीं है। बॉटम वेयर तो मिलता ही नहीं है। यहाँ पे जो मोस्टली साइज़ होता है वो ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट आपको ईजिली मिल जाता है, बट थर्टी टू थर्टी ये साइज़ आपको बहुत एक्सप्लोर करना पड़ता है तब जाके मिलता है। मैंने एक शॉप पे बहुत ही ब्यूटीफुल स्कर्ट्स देखी थी, उसमें ना जो साइज़ था वो थर्टी साइज़ था ही नहीं, सारी जो स्कर्ट थी ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट साइज़ में ही थी। अगर आपको सरोजनी नगर में मतलब बहुत अच्छा कलेक्शन चाहिए तो आप हमेशा ट्यूसडे को जाइएगा। ट्यूसडे को यहाँ पे नया कलेक्शन आता है। मंडे को मार्केट क्लोज़ होती है, मंडे को मत जाइएगा और संडे तो बिल्कुल भी मत जाइएगा क्योंकि संडे बहुत ज़्यादा रश होता है। तो ट्यूसडे सबसे बेस्ट है सरोजनी नगर जाने के लिए। और जाओगे तो अगर हो सके तो थोड़ा जल्दी जाइएगा, जल्दी जाओगे तो चीज़ें अच्छे से एक्सप्लोर कर पाओगे, कम रश मिलेगा तो बढ़िया वाली शॉपिंग हो जाएगी। सरोजनी नगर में सौ रुपये में कोट, सौ रुपये में स्वेटर क्यों मिलते हैं? क्योंकि ये जो क्लोथ्स होते हैं ये सेकंड हैंड होते हैं और ये जो बाहर देश के लोग होते हैं वो डोनेट कर देते हैं, तो ये इन्हें अच्छे से वॉश कर देते हैं और फिर सेल कर देते हैं। ऐसा नहीं कि सरोजनी नगर में सारे ही क्लोथ सेकंड हैंड होते हैं या डोनेशन वाले ही होते हैं, नहीं, यहाँ पे न्यू क्लोथ्स वगैरह भी मिलते हैं। पता जब मैं वीडियो बना रही थी तो मुझे एक दो लोगों ने बोला कि हाँ अब आप लोग अपनी वीडियो में बोल देना ये सौ रुपये का, ये पचास रुपये का है। तो मैंने उनको बोला कि मैंने अपनी वीडियो, मैंने एक ही बार सरोजनी नगर की वीडियो बनाई है, तो मैंने अगर बोला भी है तो मैंने उनको ये बोला है कि जो बाहर सेल में जो मिलते हैं वो मिलते हैं पचास रुपये के। मैंने ये नहीं बोला कि अगर आप शॉप पे जाओगे और आपको पाँच सौ रुपये का जो क्लोथ्स है वो आपको पचास या सौ रुपये में दे देंगे। तो वो जो शॉप वाले थे वो बेचारे यूट्यूब वालों से बहुत मतलब टेंशन में है कि वो लोग यूट्यूब वाले आते हैं और ऐसे ऐसे झूठ बोलते हैं लोगों को, और फिर लोग आते हैं लड़ते हैं हमसे कि सौ में दो, हम वीडियो देख कर आए थे वो सौ में बता रहा था, दो पचास रुपये में बता रहा था। तो भाई ऐसा मत करो, जो एक्चुअल रेट होता है ना लोगों को वही बताया करो। यार शॉप्स में तो देखो अगर आप नया कपड़ा बाय कर रहे हो तो वो आपको हज़ार रुपये में भी मिलेगा, पाँच सौ रुपये में भी मिलेगा। ये नहीं है कि आपको वो न्यू क्लोथ सौ रुपये में दे देगा, पचास रुपये में दे देगा। तो ऐसे लोग झूठ बोलते हैं कि ये दो सौ में मिल रहा है, तीन सौ रुपये में मिल रहा है। तो ऐसा मत करो, जो एक्चुअल रेट होता है वो बताया करो यार सबको। अब जैसे मैंने यहाँ पे ये जो इयरिंग्स हैं, ये इयरिंग्स खरीदे थे, ये मुझे साढ़े तीन सौ के बोले थे, मैंने दो सौ में लगवा के ये ले लिए थे। अब मैं ये नहीं बोलूँगी ये मैंने इयरिंग्स पचास रुपये के लिए थे, नहीं, मैंने ये जो इयरिंग्स है दो सौ रुपये में बाय किए थे।
वैसे उनका कहना भी एक तरीके से सही था यहाँ पे मतलब अब यार हर पर्सन एक जैसा नहीं होता, कुछ अपनी वीडियोज़ में रियलिटी भी बताते हैं, कुछ नहीं बताते हैं, कुछ व्यूज़ के लिए क्या करते हैं कि अगर वहाँ पे वो न्यू क्लोथ्स होगा ना, उसको भी वो सौ रुपये में बता देंगे, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पे अगर आपको न्यू क्लोथ्स मिल रहा है, वो आपको पाँच सौ में भी मिलेगा, हज़ार में भी, सात सौ में भी मिलेगा। ऐसा नहीं कि आप वीडियो देखकर आ गए और आपको यहाँ पे वो सौ रुपये में मिल गया। तो इतना झूठ मत बताया करो लोगों को यार। तो यहाँ पे जो कुछ शॉप्स वाले हैं ना, वो बेचारे यूट्यूब वालों से बहुत परेशान हैं। वो लोग बोलते रहते कि यूट्यूब वाले इतना झूठ बोलते हैं अपनी वीडियोस में। तो भाई इतना झूठ मत बोलो कि यहाँ पे जो लोग हैं वो परेशान हो जाए और एक दिन यूट्यूब वालों का बंद कर दे आना। अब देखिए यहाँ पे जो आउटसाइड ये क्लोथ्स लगे हैं, ये मिलते हैं मतलब अस्सी रुपये में है, सौ रुपये में है, टू हंड्रेड में है। बट अंदर आप शॉप्स में जाओगे तो आपको तीन सौ का भी मिलेगा, पाँच सौ का भी मिलेगा, थाउजेंड सेवन हंड्रेड इतने का मिलेगा मिलेगा। ये नहीं कि आपको यहाँ पे हर चीज़ सौ रुपये में मिल जाएगी या पचास में मिल जाएगी। ये दो सौ रुपये में ट्राउज़र वगैरह मिल रहे थे और यहाँ पे ये इयरिंग्स थे तीस रुपये के और यहाँ पे ये जो इयरिंग्स थे ये फिफ्टी रुपीज़ के इयरिंग थे। आप कोई भी इयरिंग बाय करो, सारे ही फिफ्टी रुपीज़ के थे और इसमें रियली बहुत ब्यूटीफुल इयरिंग्स थे। आप सरोजनी नगर जाओ तो हमेशा अपने साथ एक बैग कैरी करके ले जाओ, क्योंकि हमें लगता है कि नहीं थोड़ा बहुत खरीदेंगे, बट इतना एक्सप्लोर करने के बाद यार इतना सामान हो ही जाता है कि बैग की नीड पड़ी जाती है, तो इससे अच्छा अपने साथ एक बैग हमेशा लेके जाओ। सरोजनी नगर में जाने के लिए ना एकदम फ्री वाला टाइम होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो मार्केट है काफ़ी बड़ी मार्केट एक्सप्लोर करने में टाइम लगेगा, चीज़ों को देखने में टाइम लगता है। तो जब आप फ्री हो ना तभी आप सरोजनी नगर जाइएगा। अगर जिन्होंने अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया है sarojini nagar market, एक बार देख कर आइए, विंटर कलेक्शन देख कर आइए। होप आपको अच्छा लगेगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye everyone, take care.